Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सको बच्चों। तो कोने से आने का मतलब जो है आप समझ ही गए होंगे कि आज हमें शुरू करना है एक नया चैप्टर और नई यूनिट, ठीक है। ओके, ये यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे हमेशा क्वेश्चंस आते हैं। ऐसा कोई साल नहीं हुआ है नीट में कि इससे सवाल ना आए हों, तो आपको इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ना है। आप लोगों को कम्युनिटी पोस्ट पे एक पोल भी करवाया था जिसमें 80% लोगों ने बोला कि हमें Structural Organisation of Animal पढ़ना है, तो आज हम वही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब Structural Organisation of Animals में आपने क्या-क्या पढ़ना है, सबसे पहले हम लोग ओवरव्यू जान लेते हैं। इसमें तीन इमेजेस लगी हुई हैं। अब ये तीनों इमेजेस क्यों लगी हैं वो मैं अब आपको समझा रही हूँ। देखिए, पहला इमेज जो है वो लगा हुआ है एक टिश्यू का, दूसरा लगा हुआ है कॉकरोच का और एक लगा हुआ है फ्रॉग मेंढक का। यहाँ पर एक और होना चाहिए था अर्थवॉर्म। अब चलो चैप्टर ओवरव्यू कर लेते हैं थोड़ा सा कि इसमें हम लोगों को पढ़ना क्या है। Structural Organisation in Animals में हम लोग पढ़ेंगे दो चीजें, ठीक है। इस चैप्टर को हम लोग थोड़ा मोटा ले लूं, इस चैप्टर को हम लोग जो है कुछ भागों में डिवाइड करेंगे, ठीक है। चलो आ जाओ मेरे बच्चों, श्री गणेश कर रहे हैं हम लोग। देखिए Structural Organisation को, ठीक है, हम लोग कुछ भागों में डिवाइड करेंगे। ओके, इस चैप्टर को हम कौन-कौन से भाग में डिवाइड कर रहे हैं उसके बारे में बात करते हैं। आ जाओ। इस चैप्टर में आपने पढ़नी है टोटल दो चीजें, not exactly दो चीजें। अब आपको यहां पर थोड़ा सा डिफरेंस समझ में आएगा। इसमें मैं आपको पढ़ाऊंगी एनिमल टिश्यू के बारे में, एनिमल टिश्यूज के बारे में, ठीक है। हम लोग प्लांट टिश्यूज के बारे में पढ़ेंगे कहां पर, एनाटॉमी में, प्लांट एनाटॉमी में पढ़ेंगे, तो टेंशन ना लेना, ठीक है, क्योंकि Structural Organisation in Animals है इसलिए हम लोगों को एनिमल के बारे में बात करना जरूरी है। तो यहाँ पर मैं आपको पढ़ाऊंगी एनिमल टिश्यू के बारे में सबसे पहले। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, ठीक है। बहुत एक्चुअली चैप्टर नहीं है ये, ये एक पार्ट है, इसी चैप्टर का एक पार्ट है, ठीक है। Structural Organisation in Animals chapter का एक पार्ट है, पर अपने आप में ही एक पूरा सब चैप्टर है बच्चों, पूरा 7.1 एनसीईआरटी में हेडिंग दी हुई है एनिमल टिश्यूज के नाम से। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके नीट एग्जामिनेशन के लिए। दूसरा हमने इसमें पढ़ना है बेटा कॉकरोच, ठीक है। दूसरा हमने इसमें पढ़ना है कॉकरोच, ठीक है, ओके। Now cockroach के साथ आपको इसमें और क्या पढ़ना है, अर्थवॉर्म, ठीक है, ओके। और आपको इसमें पढ़ना है फ्रॉग, ओके। नाउ अब बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन होगा कि मैडम नीट के सिलेबस में से अर्थवॉर्म और फ्रॉग हटा दिया गया है, पर 2017 में फ्रॉग से क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो ऑन अ सेफ साइड हम ये चैप्टर जो है ये टॉपिक करके रखते हैं, क्या पता आपके एग्जाम में आ जाए। तो 2017 में इससे क्वेश्चन आ चुका है, तो अगर किसी बच्चे को ये लगता है कि ये हमारे सिलेबस से हट गया है तो बेशक हट चुका है, पर सवाल फिर भी आज आ जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि earthworm is the part of Annelida and frog is the part of amphibia. भैया तुमसे फ्रॉग के बारे में सवाल पूछ लेगा तो तुम क्या करोगे? वो बोल देगा हम तो एम्फीबिया के बारे में बात कर रहे थे, हम वहां पे क्लेम करने तो जाएंगे नहीं बेटा कि हमसे फ्रॉग के बारे में क्यों सवाल पूछा, क्योंकि अल्टीमेटली तुम्हारे क्लासिफिकेशन में फ्रॉग के बारे में, एम्फीबियंस के बारे में तो पढ़ना था। तो अगर तुमसे फ्रॉग के बारे में सवाल कर लेगा तो हमारे पास कोई उस पढ़े ही नहीं रहोगे तो आंसर कैसे पता रहेगा। तो मैं तुमको फ्रॉग भी पढ़ाऊंगी और अर्थवॉर्म भी पढ़ाऊंगी, पर आपको कॉकरोच तो कंठस्थ ही होना चाहिए, ठीक है। एनिमल टिश्यूज में हम कौन कौन से, ये बात क्लियर हो गई कि आपको इसमें पढ़ना क्या है। नाउ अब मैं आपको बताती हूँ कि एनिमल टिश्यू से हम शुरू करेंगे। चलो शुरू कर ही लेते हैं, ओके। तो क्या क्या पढ़ना है इस चैप्टर में? इस चैप्टर में हमने पढ़ना है एनिमल टिश्यूज और कुछ एनिमल की मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी। याद रखो मॉर्फोलॉजी कैसा दिखता है, एनाटॉमी उसके अंदर क्या क्या होता है। बहुत मैंने आपको मे बी जब नीट का सिलेबस ओवरव्यू दिया था मैंने तब भी आपको समझाई थी ये चीज। ये जो है चैप्टर छोटा है पर बेनिफिट बहुत भयंकर देता है। चैप्टर छोटा भले है पर इससे सवाल हर साल आते हैं, तो जिस जो चैप्टर छोटा और सवाल उससे आए वो आपके लिए हमेशा बेनिफिट होता है, बजाय इसके कि बहुत बड़ा चैप्टर पढ़ो उससे सवाल ही ना आए। तो ये जो चैप्टर है Structural Organisation in Animal, इससे एनिमल टिश्यू से भी सवाल पूछा जाता है और इसमें कॉकरोचेस, फ्रॉग, अर्थवॉर्म से भी सवाल पूछा जाता है बच्चों, ठीक है। तो चलिए एनिमल टिश्यू, सबसे पहले हम ये मानते हैं what what do you mean by tissues. देखो भैया, इंसान जो है, ह्यूमन बींग्स जो होते हैं, they are very complex body, ठीक है। हम सब बहुत ही कॉम्प्लेक्स बॉडी एनिमल होते हैं, वी आर सोशल एनिमल। हमारी बॉडी में डिफरेंट टाइप की सेल्स प्रेजेंट होती हैं for the performance of different type of functions. पर हमेशा से ऐसा नहीं था, हमेशा से ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ सेल से बने होते हैं, ओनली सेल। बेचारे अभागे हैं, दुनिया से जो है परेशान हैं, क्या करें, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो सिर्फ सेल से बने होते हैं। बताओ, पढ़ा है तुम लोगों ने, बताओ कौन कौन बना होता है? अमीबा है, ठीक है, उसके बाद पैरामीशियम है, और बताओ क्या होते हैं, और है आपके बैक्टीरिया, ठीक है, या मैं कलेक्टिवली इसको प्रोटोजोआ बोल देती हूँ, ये सही है ना, ये सही है, ठीक है। तो ये जो ऑर्गेनिज्म होते हैं सिंगल सेल से बने रहते हैं, सिंगल सेल। तो क्या इनके बॉडी में कोई <coughs> फंक्शन की कमी है क्या? ना मुन्ना ना।
ना मुन्ना ना, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। इनकी बॉडी में ये सिंगल सेल ही सारे फंक्शन परफॉर्म कर लेगी, चाहे वो रेस्पिरेशन हो, ठीक है, चाहे वो सर्कुलेशन हो, ठीक है, चाहे वो डाइजेशन हो, ठीक है, चाहे वो एक्सक्रीशन हो। समझ में आई बात? इवन, ठीक है, तो ये बात आपको क्लियर हो गई कि ये जरूरी हर किसी का अपना एक बॉडी डिजाइन होता है बच्चों। हम अर्थ में जन्म लिए, हमारी बॉडी सबसे कॉम्प्लेक्स और स्मार्ट बॉडी है, ये हमारा लक है। पर अर्थ पे पाए जाने वाले हर ऑर्गेनिज्म का शरीर इतना ही कॉम्प्लेक्स हो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। अर्थ पर बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं मेरे बच्चों जिससे में सिर्फ और सिर्फ सिंगल सेल होती है, तो क्या उनका कोई अस्तित्व नहीं है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक बैक्टीरिया आदमी की जान ले सकता है, क्लोस्ट्रीडियम बॉटुलिनम, फूड पॉइजनिंग से आदमी मर जाता है कि नहीं मर जाता? तो ये भी अपने खुद की डिग्निटी रखते हैं, but they don't have complex body like we have. They have only single cell और उसी सिंगल सेल से सारी चीजें ये परफॉर्म करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो है थोड़ा सा डेवलपमेंट हुआ, थोड़ा सा डेवलपमेंट हुआ, ठीक है, प्रोटोजोआ। उसके बाद हम लोग किस में आते हैं बताइए? उसमें हम लोग, उसके बाद हम लोग आते हैं पॉरीफेराज में, ठीक है। पॉरीफेरा में they have different types of cells but they don't have ability to make the tissues. मेरी बात समझ गए आप? तो उनके में ये पावर नहीं था कि वो टिश्यू बना सके, तो उनकी बॉडी में अच्छा they have single cell and they perform all the things जो कि जीवन के लिए जरूरी है। ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे कि स्पॉन्जेस हो गए, इनके पास नंबर ऑफ सेल्स क्या होती हैं, ज्यादा होती हैं, ठीक है, पर वो उतनी ज्यादा नहीं होती कि वो टिश्यू बना पाए, ठीक है। तो जो पॉरीफेराज होते हैं वो भी cellular level of organisation show कर सकते हैं। पर जब हम पॉरीफेराज को खत्म करते हैं तो हम सीलेंट्रेट्स में आते हैं। सीलेंट्रेट्स में क्या होता है बताइए? यहां पर the number of cell get increases and they form, they form the aggregation, they form the relation. पर ये याद रखिएगा, कभी भी दो डिफरेंट सेल का रिलेशन आप नहीं बना सकते, हमेशा आपको सिमिलर सेल्स को ही एक साथ जोड़ना पड़ेगा। मेरी बात समझ गए आप? जब आप डिफरेंट अलग अलग जो सेल्स हैं जो इधर उधर पड़ी हुई हैं, जब सेम फंक्शन परफॉर्म करने वाली कोशिकाओं को आप साथ में लाकर रख देते हैं ताकि वो फंक्शन परफॉर्म कर सके, तो उसे हम कहते हैं टिश्यूज। आ गई बात समझ में? So tissues are nothing, it is the aggregation of the cell with similar function and similar origin. Getting my point? ठीक है, तो जो सीलेंट्रेट्स होते हैं उन्होंने सेल को एग्रीगेट किया और उन्होंने बना लिए टिश्यूज। ठीक है, अब आप मेरी बात को थोड़ा सा समझना, बात को।
अब जो सीलेंट्रेट्स हैं इनके पास सिर्फ और सिर्फ बच्चों कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? Tissue level of organisation. इनके पास इतने टिश्यू नहीं है कि वो ऑर्गन को बना सके। So what is the tissue? Exact definition अगर हम माने तो एग्जैक्टली डेफिनेशन क्या होगी? Tissues are nothing, it is the group of, it is the group of, group of similar cell, it is a group of similar cells with similar origin, same origin लिख देती हूं यहां पर, same origin to perform, to perform specific function. Okay, to perform specific function. बच्चे लोग समझ गए? ध्यान से समझना। तो टिश्यूज क्या होते हैं? Tissues are nothing, they are the group of similar cell with the similar origin to perform the specific function. अब एक सेल, <coughs> सपोज that efficiency की बात है बच्चों, एफिशिएंसी की बात है। अगर तुम सिंगल सेल वाले हो तो तुम्हारा एफिशिएंसी कम होगा, पर जब तुमने सिमिलर सेल्स वाले को एक साथ रख लिया तो तुम्हारी एफिशिएंसी क्या हो गई? बढ़ गई। अब एक ही सेल सारा काम कर रही थी प्रोटोजोआज में, ठीक है, यहाँ पर we have different groups of cells to perform the various function. अब ज्यादा सेल्स होंगी तो ज्यादा अच्छे से काम होगा। जब टिश्यूज में, जब क्या हुआ, नंबर ऑफ टिश्यूज बढ़े, जब क्या हुआ बच्चों, नंबर ऑफ टिश्यूज बढ़े, तो नंबर ऑफ टिश्यूज जो थे वो सब एग्रीगेट हो गए। जैसे जो टिश्यूज रेस्पिरेशन परफॉर्म कर रहे थे, जो टिश्यू जो है गैसेस एक्सचेंज में काम कर रहे थे, वो सब इकट्ठा हो गए। जब सेम फंक्शन करने वाले सेल्स जो टिश्यू बना रहे थे, जब सेम फंक्शन करने वाले टिश्यूज इकट्ठा हो गए, अब रेस्पिरेशन परफॉर्म करने के लिए we have one tissue, we have second tissue, we have third tissue. पर जब आप और ज्यादा डेवलप हुए तो ये तीनों टाइप के टिश्यूज भी एग्रीगेट हुए और इन्होंने बनाया ऑर्गन। आ गई बात समझ में? जैसे प्लेटीहेलमिन्थ्स, इनके में ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, but they don't have well developed organ system. Getting my point? कि सिमिलर सेल्स को लो तो टिश्यू बनेगा, सिमिलर टिश्यूज को लोगे तो ऑर्गन बनेगा। समझ गए? तो इसका एग्जाम्पल क्या हो गया? Platyhelminths. Done. Flatworms. Now जब आपने सिमिलर फंक्शन परफॉर्म करने वाले ऑर्गन्स को लिया तो क्या बनाया आपने? तो बनाया आपने ऑर्गन सिस्टम। क्या बनाया मेरे प्यारे बच्चों? तो आपने बनाया ऑर्गन सिस्टम। ऑर्गन सिस्टम क्या है? It is nothing, जब आप सिमिलर फंक्शन परफॉर्म करने वाले ऑर्गन्स को एक साथ रख लेते हैं, जैसे आपको हवा कहाँ से एक्सचेंज करनी है भैया लोग, आपको हवा एक्सचेंज करनी है लंग से, पर हवा कहाँ से लोगे? नाक से लोगे, तो नाक रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट है। फिर हवा को ट्रांसमिट कहाँ से करोगे, अंदर की ओर कहाँ पे किससे भेजोगे? ट्रैकिया से, तो ट्रैकिया रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट है। एक्सचेंज कहाँ पर करोगे? लंग्स पे, तो लंग्स रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट है। सांस लेने और छोड़ने में आ, कौन सी मसल का इन्वॉल्वमेंट होता है? डायफ्राम की मसल का, रिब्स के बीच में इंटरकोस्टल मसल का, ये भी रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट है। तो ये सारे ऑर्गन्स जो हैं जो रेस्पिरेशन में हेल्प करेंगे उनको एक साथ रख लो और आप एक सिस्टम बना लो कि पहले ये ऑर्गन, फिर ये ऑर्गन, फिर ये organ. This is called as respiratory system. Same with the digestion. Digestion will start with the mouth, then the food will goes to the stomach. Stomach is a uh, is an organ, then it will goes to the intestine. Intestine is another organ. तो ये ऑर्गन को हमने एक साथ रखा ना, ऐसा थोड़ी होता है कि खाना खाया स्टमक में घुसाया और डाके जाके जाके डाल दिया लंग्स में, ऐसा तो नहीं होता। तो हर चीज सीक्वेंशियल परफॉर्म हो, इसलिए हमने हर ऑर्गन को एक साथ रख लिया जो सेम फंक्शन परफॉर्म कर रहे थे, एक टाइप का फंक्शन परफॉर्म कर रहे थे। तो उन, उन्होंने क्या बना लिया? ऑर्गन सिस्टम। और ऑर्गन सिस्टम किसमें पाया जाता है बोलेंगे? ऑर्गन सिस्टम किसमें पाया जाता है? ऑर्गन सिस्टम ह्यूमंस में होता है। मैं तो अभी फाइलम्स की बात ही नहीं कर रही हूँ, ह्यूमंस, ह्यूमंस, ह्यूमंस में ऑर्गन्स भी होते हैं, ठीक है। यही ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। ये ऑर्गन किससे बने? टिश्यूज से बने हैं। और टिश्यूज किससे बना है भैया? सेल से बना है। तो ह्यूमन में तो सब कुछ होता है, ह्यूमन फिजियोलॉजी में आपको पढ़ना है ये चीजें, समझ गए? अब आपको समझिए कि what is the need of tissue in the body. Question तो ये है मेरे लाल कि what is the need of tissue in the body, division of labour, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये टर्म याद रखिए, डिवीजन ऑफ लेबर, ध्यान से समझो। जब हम सिमिलर फंक्शन परफॉर्म करने वाली सेल्स को एक साथ रख लेते हैं, जब हम सिमिलर फंक्शन परफॉर्म करने वाली सेल्स को एक साथ रख लेते हैं, तो सबको पता होता है कि भैया तुम जो है तो गैसियस एक्सचेंज करने वाली सेल हो तो तुम अपना काम से काम रखो, तुम डाइजेशन करने वाली सेल हो तो तुम डाइजेशन करो, तुम सर्कुलेशन करने वाली सेल हो तो तुम ये करो, ठीक है, तुम सिलिएटेड सेल हो तो पानी बाहर करो। तो डिवीजन ऑफ लेबर जो है वो टिश्यू से ही शुरू हुआ। We have different types of tissues into our body to perform various types of function, ठीक है। तो हमने अपनी बॉडी को स्पेसिफाई करते गए। We have बहुत सारी सेल, बाद में हमने सबको डिवीजन कर दिया ना भैया लेबर के हिसाब से, रेस्पिरेशन करने वाली इधर आ जाओ, डाइजेशन करने वाली उधर चले जाओ, सर्कुलेशन करने वाली उधर चले जाओ। तो हमने टिश्यूज बना लिए, अब वो टिश्यू स्पेसिफिक फंक्शन करते रहेंगे। It is called as division of labour, काम करने के आधार पर टिश्यूओं का विभाजन। तो आसान हो गई ना चीजें भाई, आसान हो गई और एफिशिएंट हो गई, समझ गए। तो टिश्यू के आने से वर्क जो है वो ज्यादा एफिशिएंट हो गया। So what is the tissue? It is a group of similar cell with similar origin to perform the various functions, ठीक है। आगे बढ़ गए, चलिए ये समझ गए कि इस चैप्टर में हमने क्या क्या पढ़ना है। एनिमल टिश्यूज पढ़ना है, और कॉकरोच पढ़ना है, अर्थवॉर्म पढ़ना है और फ्रॉग पढ़ना है, ठीक है। आ जाओ आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। चलिए, so look at this beautiful slide, look at this, चमक रहा है, ऐसा नहीं लग रहा है डिस्को चल रहा है यहाँ पे। यहाँ पर आपको ग्रुप ऑफ सेल्स दिखाई दे रही हैं। ग्रुप ऑफ सेल्स में क्या आपको कोई स्ट्रक्चर डिफरेंट दिख रहा है किसी सेल का? ना, एक जैसी दिख रही हैं। दिख रही हैं कि नहीं दिख रही हैं? बिल्कुल दिख रही हैं मैडम। तो यही तो टिश्यू है, यही तो टिश्यू है बच्चों, इट इज अ टिश्यू, ठीक है, ओके। तो it is a tissue, tissues, okay. तो यही तो टिश्यू है। To perform the various function, the similar type of cells which has a similar origin get aggregated, and the aggregation of these type of cells is called as tissue, ठीक है। चलिए आगे बढ़े हम लोग, ये समझ गए सब लोग कहानी। Okay, let's start the introductory part of the tissue. To attain more efficiency, to perform various functions like digestion, oh हो हो हो, हाँ, टू, हाँ, तो कहाँ थे? टू, आप चाहते हैं कि अगर आपके शरीर में डाइजेशन अच्छे से हो, आप चाहते हैं कि रेस्पिरेशन अच्छे से हो, ठीक है, आप चाहते हैं कि रिप्रोडक्शन अच्छे से हो, ठीक है, तो हमारे पास इन सब के लिए सेल्स है। रिप्रोडक्शन के लिए we have sperm and ova, respiration के लिए we have alveolar cells, digestion के लिए वी हैव, uh, स्टमक की सेल, इंटेस्टाइन की सेल, ठीक है। Now what we have to do, अगर आप चाहते हो कि अच्छे से हो तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ये करना पड़ेगा कि पास पास लाना पड़ेगा। इन सेल्स का काम क्या है? इन सेल्स का काम है डिफरेंट फंक्शंस को परफॉर्म करना। पूरे बॉडी में हमारे पास एक टाइप की सेल्स तो नहीं है, फिर चले जा रहे हैं सब एक ही टाइप की सेल है, नहीं, हर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए we have different types of cells, ठीक है। Even the body of simple organism like hydra and sponges are made up of different types of cell. Of cell each type can be thousands, ठीक है। अब समझो, <clears throat> जैसे कि मेरे बॉडी में, मैं हाइड्रा की बॉडी नहीं, मैं ह्यूमन बॉडी की बात करती हूँ। ह्यूमन बॉडी में ओवरी है, है ना, ओवरी है ना। अब ओवरी में एक ही ओवा होता है क्या? ना, अगर एक ही ओवा होता तो फीमेल जीवन काल में सिर्फ एक बार ही प्रेग्नेंट हो पाती, पर we have so many ovas ना, तो हमारी बॉडी में एक ही फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए खूब सारी सेल्स हैं। अब बेटा अगर वो सेल इधर उधर घूमती रहेंगी तो फंक्शन की एफिशिएंसी, जो एफिशिएंसी होगी काम करने की, वो कम हो जाएगी। तो जो डिफ-, जो सेम फंक्शन परफॉर्म कर रही हैं, भैया तुम्हें ओवा, ओवा से बच्चा पैदा होगा, इस वाले ओवा से भी बच्चा पैदा होगा, इस वाले ओवा से भी बच्चा पैदा होगा, तो ये सब जब बच्चा ही पैदा करेंगी तो इन सबको एक साथ ले आओ ना, ठीक है, ओके।
The human body is composed of billions of cell to perform the different functions, ठीक है, ओ सॉरी, ठीक है, तो ह्यूमन बॉडी भी जो होती है उसमें भी डिफरेंट टाइप के बिलियंस ऑफ फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए अलग-अलग सेल्स है। And I don't think so कि मुझे हर सेल का आपको फंक्शन बताना पड़ेगा, क्योंकि आप तो पूरा ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ के बैठे हो। नर्व क्या करेगी, सिग्नल ट्रांसमिशन, आरबीसी क्या करेगी, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन, डब्ल्यूबीसी क्या करेगी, प्रोटेक्शन करेगी, मसल क्या करेगी, मसल कॉन्ट्रैक्शन मूवमेंट करवाएगी। तो we have different types of cell. Group of similar cells along with the intracellular substances. समझो, समझो बात को, क्या बोलना चाह रहा है ये पॉइंट एनसीईआरटी का ही है, एनसीईआरटी का ही, टेंशन ना लो। अगर हमारे पास दो सेल्स है, काले से नहीं बनाती हूँ, काले से नहीं बनाती हूँ, ठीक है, अगर, अगर हमारे पास दो सेल हैं, ठीक है, दो सेल हैं और हम चाहते हैं, दो नहीं चार बना ले, हम चाहते हैं कि ये चारों सेल्स जो हैं एक ही जैसी दिख रही हैं, हम चाहते हैं कि ये चारों सेल एक जैसा ही फंक्शन परफॉर्म करें, तो इनको एक साथ जुड़ा रहना जरूरी है ना। तो इनके बीच में इंट्रासेलुलर मटेरियल पाया जाता है। <coughs> ओके, इनके बीच में इंट्रासेलुलर मटेरियल पाया जाता है और इस इंट्रासेलुलर मटेरियल को हम मैट्रिक्स के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? मैट्रिक्स के नाम से जानते हैं, समझ गए? ओके, तो the group of similar cell which are connected with the intracellular material called as matrix, ठीक है, तो मैट्रिक्स पाया जाएगा और उसी से वो सारी जुड़ी हुई रहती हैं, या इसी को हम इंट्रासेलुलर सब्सटेंसेस भी कह सकते हैं, intracellular substances. Okay, now okay, so the group of similar cells along with the intracellular substances which are specialized to perform a specific function called as tissue. Clear हो गया? डेफिनेशन क्लियर हो गई सबको? ओके, नाउ ह्यूमन बीइंग्स के पास या एनिमल्स के पास we have four types of tissues, ठीक है। Okay, these tissues are organized in the specific proportion, ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि बढ़े जा रहा है एक ही टाइप का टिश्यू बढ़े जा रहा है बढ़े जा रहा है, ना ना, और हर प्रकार का टिश्यू एक ही जगह पर हो ये भी जरूरी नहीं है। हर ऑर्गन का, किडनी में अलग टाइप के होंगे, हार्ट में अलग टाइप के होंगे, ब्रेन में अलग टाइप के होंगे, ठीक है, मसल्स में अलग टाइप के होंगे, ब्लड वेसल्स के अंदर अलग टाइप के होंगे। तो हमारे पास चार बेसिक टाइप के टिश्यूज हैं जिनकी लोकेशन अलग-अलग होती है। चारों प्रकार के टिश्यू एक ही जगह पर पाए जाएं ये जरूरी नहीं है, ठीक है। Two or more organs perform a common function by their physical and chemical interaction. They together form the organ system. ठीक है, बहुत सारे जो फंक्शन परफॉर्म होते हैं हमारे बॉडी में वो कैसे परफॉर्म होते हैं? By the interaction.
बाय द इंटरेक्शन. ठीक है भैया, तुम खाना चबाओगे ही नहीं तो खाना स्टमक में कैसे जाएगा? तो स्टमक एक ऑर्गन है, टिश्यू से ही मिलके बनता है। ठीक है, हर ऑर्गन टिश्यू से मिलके बनता है। तो ये ऑर्गन दूसरे ऑर्गन से इंटरैक्ट करते हैं, और इंटरैक्ट करने क्यों करते हैं? ताकि फंक्शन एफिशिएंटली हो सके और ऑर्गन सिस्टम बन जाता है, जैसे कि digestive system, respiratory system etcetera. ठीक है, तो अगर हम चाहते हैं कि एक कॉमन फंक्शन परफॉर्म हो अच्छे से, फिजिकली भी केमिकली भी, तो हमें इन ऑर्गन जो टिश्यू थे उनको ऑर्गन बना लिया, अब उनको ऑर्गन को एक साथ करके ऑर्गन सिस्टम बना लो। ठीक है, the body of multicellular organism exhibit the division of labour, यही पढ़ा रही थी मैं आपको, ये देखिए, and contribute the survival of body as a whole. मेरी बात समझना, ये लाइन बहुत अच्छी है कि हमारी बॉडी में हर, जैसे कि आपके घर में भी ना बच्चों, नॉर्मली क्या होता है, हालांकि ऐसा होता नहीं आजकल, पर ठीक है, मम्मी को खाना बनाना, पर आजकल मम्मी लोग भी खाना नहीं बनाती, वो सब जॉब करती हैं, पर नॉर्मल हम कहें मम्मी खाना बनाती है, पापा पैसा कमाते हैं, बच्चा पढ़ता है। ठीक है, इंडियन ट्रेडिशन में ही होता है। तो डिवीजन ऑफ लेबर है ये, सबको अपना अपना काम पता है। वैसे ही डाइजेस्टिव सिस्टम का काम क्या है? डाइजेशन। कितने सारे ऑर्गन उसमें मिले हैं? बहुत सारे। वो सारे ऑर्गन मिलकर क्या बनाते हैं? Organ system. रेस्पिरेशन का काम क्या है? Gases exchange. सर्कुलेशन का काम क्या है? Material transportation. नर्वस का काम क्या है? Nerve conduction. तो we have different types of organ system, और हर को हर का काम पता है, सबको सबका डिपार्टमेंट पता है, कोई किसी के काम में इंटरफेयर नहीं करता। पर, पर हर सिस्टम एक दूसरे से कहीं ना कहीं से कनेक्टेड है, इसलिए अगर एक सिस्टम को भी इफेक्ट होगा तो डेफिनेट सी बात है कि दूसरे सिस्टम को भी इफेक्ट होगा। डन, इतनी बात क्लियर हो गई। So we have four types of animal tissue जो कि हम नेक्स्ट क्लास में डील करेंगे। तो आज की क्लास में हमने सीखा कि किस प्रकार से टिश्यू बनते हैं, डेफिनेशन क्या होती है और एक जनरल सा इंट्रोडक्शन। ठीक है, so the branch of biology जिसमें हम लोग टिश्यू के बारे में अध्ययन करते हैं इसे हम हिस्टोलॉजी कहते हैं। ठीक है, हम टिश्यू क्यों पढ़ रहे हैं, पहला आपको ये जानना जरूरी है कि why we are studying about the tissues. जब मैंने आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ाई थी तब भी मैंने आपको हर जगह पर कि वो कहाँ, वहाँ पर कौन सी सेल है, वहाँ पर कौन सी ग्लैंड है, वहाँ पर कौन सा टिश्यू है, ये सब बताया था। ठीक है, मैंने ह्यूमन फिजियोलॉजी को पढ़ाया ही सबसे पहले इसलिए था ताकि आप टिश्यू को लर्न कर पाएं, क्योंकि जब मैं टिश्यू के एग्जाम्पल आपको बताऊंगी तब आपको समझ में आएगा कि ह्यूमन फिजियोलॉजी का रोल क्या था। ठीक है, इसलिए मैंने पहले वो पढ़ा दिया ताकि मुझे थोड़ा सा एग्जाम्पल में कम एफर्ट डालना पड़े और आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो हम टिश्यू इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि हम इंटरनल ऑर्गन का कॉम्पोजिशन समझ पाएं कि हमारा जितने भी ऑर्गन हमारे शरीर में बने हैं वो कौन से टिश्यू से बने हैं। हालांकि ह्यूमन फिजियोलॉजी का आपने ऑलमोस्ट सारा पार्ट, सिर्फ दो चैप्टर बाकी हैं, बाकी सब पढ़ लिया है, तो जिन्होंने लेक्चर लगाए होंगे वो जानते होंगे कि हर ऑर्गन कौन से टिश्यू से बना है। पर टेंशन नहीं लीजिए, अगर आपको पता नहीं है तो भी हम इन लेक्चर्स में बात करेंगे उनके बारे में।
तो आई होप कि आज की क्लास में आपको मजा आया होगा। इन द नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगी कि Animal Tissue कितने टाइप के हैं और उनके बारे में डिटेल से बात करेंगे। सो, तब तक घर पे रहिए, अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। See you in the next class. Thank you so much.